नमस्कार दोस्तों and welcome back to my channel first investment दोस्तों आज हम बात कने वाले हैं कि कल कौन से particular stocks पे आप लोग trade कर सकते हैं प्लस nifty bank nifty का क्या scenario रह सकता है जैसे कि आप लोगों को पता होगा कि कल मैंने stocks दिये थे आप लोगों को जंदल स्तील, गेल, मुथूत फाइन्स, रेमेंड, अदानी इंटरप्राइजेस और मैंने आप लोगों को कहा था कि अदानी इंटरप्राइजेस हम लोगों थर्जदे को भी बाय करके मेरे अपने क्लाइंट्स को दे रखा है और मैंने भी परस्नली बाय कर रखा था और हम लोगों को बहुत बढ़िया रेटर्न दे चुका था हाँ जिंदल स्तील ने भी बहुत बढ़िया रेटर्न में आज दिया गेल ने हमारा स्टॉप लोगों हिट करा वो भी क्या हुआ कि हमारे एक्जाक्ट बाय लेवल पे टेस्ट हुआ और वहीं से वो नीचे गिरना मुथूत फञेंस ने में प्रोफिट दिया रेमेंट में हमारा बाय स्वरी सेल हमारा रेमेंट में ट्रिगर ही नहीं हुआ तो यह पर्टिकुलर पाच तॉक में से चार हम लोगों के ट्रेड में गए थे जिसमें से तीन के स्टॉप लॉस तीन के टागेट सेट हुए और तो आज भी मैं आप लोगों को यही बताने वाला हूँ और गाइस मैं आप लोगों को बताया था कि मेरा फेवरेट सेक्टर है स्टील सेक्टर एक देड हफ्ते के लिए मेरा फेवरेट सेक्टर स्टील सेक्टर है और इसमें मैंने टाटा स्टील आप ले ले जिए जंदल स इस लेवल से अराउंड 255 से हमने देखा था एक तीन दिन के अंदर एक स्टॉंग मुवमेंट आई उसके बाद दो दिन हाल्ट करा यह देख सकते हैं दो कैंडल हाल्ट करा और आज इसके उपर ब्रेक आउट दे दिया यह वाला जो पैटन है यह पैटन मैंने लगतार कंटी इसके पैटन के अंदर फिर होगा तो अब आप लोगों को बताया है तो इसमें से कम से कम से कम 70 और 60 परसेंट लोगों को समझ में आ गया होगा और पता चल गया होगा कि इस पैटन के थूट रेट कैसे लेते हैं कमेंट सेक्शन के अंदर मुझे जरूट बताएगा कि इस पैटन के बारे में आब आप लोग समझ गया है एक सड़न स्पाइग आती है दो तिन दिन के अंदर फिर हॉल्ट करता है यही पर ही और जैसी इसके उपर निकलने के कोशिश करता है हम लोग बाई बना लाए तो बना पर एक सड़न मुवमेंट आती है एक्जाट अधानी इंटरफ R, इसके अदर खे चादन इडर था एक्जाट जंडल स्थील के अंदर था एक्जाट तार श्व निकलन के इन दर था इसके लिए जो मेरे लिए पर्टिकुलर टागेट निकल के आ रहे है वह फुर्स टागेट इवेंचुली यही है यह देख पा रहे है यही एक रेंज है जो मुझे लगता है कि 2.99, 2.98 के असपास तक यह जा सकता है कल नहीं तो परसोता कहा राम से जा सकता है तो यह एक लिंक है जोइन होने का आप जाके कले करके जोइन हो सकते हैं और वहाँ पर आपको विरियस बेनिफिट्स भी प्रोवाइड होंगे तो इसके लिए आप वीडियो हमारी देख सकते है उसका लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन पर है नेक्स टॉक पर आते हैं टाटा स्टील अब टाटा स्टील पर अगर आप लोग देखिए तो सिमिलर पैटन है इस लेवल से 340 से यह इस लेवल तक यह 370 तक तीन देन के अंदर 30 पॉइंट्स की एक स्पाइक आई हॉल्ट कर आई यह दो कैंडल पर और जैसी से ब्रेक कर हम लोगों ने आपर बाय पॉजिशन इन और आप लोगों को बताना भी है मैं बता तो बहुत अच्छे से रहा हूँ बिट अगर आप लोगों को इस पैटन के बारे में समझ नहीं आ रहा तो यहाँ पर देखिए मेरा बहुत जादा मतलब मैं आप लोगों के लिए आप मेहनत करके यह पैटन से इंटिफाइ कर रह करना है अपनी ये स्टील सेक्टर जो मैं वाच लिस्ट आप लोगों को आज 5 शेरों की दे रहा हूं उस पर आपको अपनी वाच लिस्ट पर आड़ कर लेना अगर कल एक हॉल्ट करता है तो वेट करेगा कि अगले दिन बाउंस करें वेडनेस देखो तो भी आप बना सकते है क्योंकि ये आप लोगों को बड़िए रिटर्न दे सकते आगा next टौक आता है जिंडल स्टील जो मैंने आप लोगों कल भी बताया था जिंडल स्टील को भी आप देख सकते हैं यह देखे है एक सटनन सपाई काई हॉल्ट करा दो दिन और आज ब्रेकाउट दे दिया है हम लोग hold कर सकते हैं क्योंकि मैं तो hold कर रहा हूं मेरे पास जो shares पड़े में उसके थूफ होल्ड कर रहा हूं इसे और अभी भी मुझे लगते है कि momentum बाकी है तो आप लोग कल से buy करके चल सकते हैं ठीक है next talk आता है Ambuja Cement कौण से लेवल पे इन प्रटिकुलर stocks को buy करना है क्या target होने चाहिए क्या stop loss होने चाहिए वह सारा कुछ मैं आप लोगों को बता दूँगा अपने telegram channel के थुरू तो वहाँ पर भी आप लोग जोईन हो सकते हैं नीचे आप लोगों को description पर link प्रवाइड़ेद है Amboja cement अब देख लेते हैं Amboja cement पर अगर आप लोग देखेंगे तो यह एक channel के अंदर काम कर रहा था एक sudden spike आई उसके बाद एक channel के अंदर काम कर रहा था channel का एक breakout दिया breakout देने के बाद इसने Thursday को breakout दिया था अज Monday को यहाँ पर halt कर रहा है इस लेवल पर close करा है जिस लेवल पर हमने देखा था कि previous time close करा था और अभी भी मतलब हो सकता था अगर यह नीचे close करता तो हम लोग थोड़ा सा सोचते भी कि शायद नीचे आ सकता है बट अब इसका जो एक resistance लेवल है मैं आप लोगों को यहाँ पर दिखा देता हूं जैके जैसी क्रॉस होता है हमें अच्छे कासे levels प्रूवाइड हो सकते हैं यह देख पाने है यह एक छोटा सा resistance है माइनर बट मुझे लगता है कि अगर आप इस level पर भी भाय करोगे तो भी आपको रिटर्न दे सकता है यह एक resistance है बस यह जैसी क्रॉस होगा हम सीधा higher levels के लिए target के लिए एम कर सकते हैं तो इस particular stock को भी हम लोग बाय बना सकते हैं levels और targets में आप लोगों के telegram channel पर सुबह 8.30 अराउंड अपलोड करते हूं आप जाके देख सकते हैं अगर आप अभी तक जोई नहीं है तो नीचे के comment पे description पे link provided है आप जाके join हो जाहिए अभी इस particular nifty की अगर हम लोग बात करते हैं तो nifty में मैं आप लोगो एक बर दिखा देता हूं देख सकते हैं कि nifty एक particular trend line का तो breakout दे दिया है वो भी gap up के साथ breakout दिया है तो एक positive माना जाता है कि gap up के साथ एक breakout दे रहा है और उसके उपर sustain भी कर रहा है बस एक indecisive candle बनाई रखी है तो उसके लिए हमें सोच रहा है आप लोगों को आता कि जब तक 11,550 के उपर एक close नहीं करेगा तब तक हम लोग buy नहीं initiate करेंगे यह देखें यह है एक strong resistance यहां पर resistance था यहां resistance था और यहीं पर इसने अपना high mark के नीचे आया तो देख सकते हैं कि एक pattern और भी बन सकता है एक head and shoulder type pattern भी बन सकता है मतलब मैं आपको यह नहीं कह रहा है कि बन मैं कह रहा हूं सिफ एक हो सकता है एक buy chance की बन भी जाए अगर नीचे आने की कोशिश करता है बट यह हम assume करके चल रहे है possibility नहीं है की हो सकता है तो कभी भी assume करके चलना और trade लेना दोनों में फरक होता है हम लोग सोच के चल रहे है कि अगर buy chance इसके नीचे कल close देता है तो हो सकता है कि शायद यहां से recover कर जाए नीचे आ सकता है और फिर एक head and shoulder बनाए बट जब तक इस की उपर close है 500 की उपर 11,500 की उपर तब तक हम लोग एक sell का trading share नहीं करेंगे ठीक है तो nifty और bank nifty में कल trade करने की सलाह नहीं दूँगा मुझे नहीं लगता कि कल एक जादा movement buy की तरफ आ सकती है और sell की तरफ भी आएगए तो recovery आ सकती है तो यहां पर आप लोग एक trade लेकर चल सकते हैं बैंग nifty की बात करें तो बैंग nifty पर भी आप लोग देख सकते हैं मैं आपको दिखाता हूँ यहां पर क्या हुआ है आज particular team यह high है यह low है एक Fibonacci हम लोग ने draw करा तो 50% का जो retracement है मतलब जो इतनी बड़ी गिरावाट आई है उसका अगर मैं mid point ले लो 50% यहां तक recover कर चुका है और उसके बाद आज इसको चुआ और दुबारा नीचे आगया exact इस level को चुआ और दुबारा नीचे आगया और अपने बिलकुल नीचे जाके close करा है तो एक strong movement के बाद एक bearish इसने एक candle बनाई है तो यहां से अब एक नीचे की तरफ यह candle बना सकता है दूसरी बात अगर मैं आप लोगों को बता हूँ यहा पहली बार resistance नहीं मिला है यह यहां पर आप देख सकते हैं यहां पर भी किती बार resistance मिला था तो एक sharp fall इती exact यहां resistance मिला है तो अगर कल market नीचे गरना शुरू होता है तो आप लोग एक sell initiate कर सकते हैं ठीक है यह तिया हम लोगों की आज की analysis अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आई तो वीडियो को like कर आई है क्योंकि यह patterns में आप लोगों के लिए बहुत मुश्किल से identify करके लाता हूं patterns identify करना मुश्किल नहीं है तो patterns को ढूंते विए stocks को identify करना मुश्किल होता है और उसके लिए मुझे जादा मेहनत करनी पड़ती है तो अगर आप लोग कुछ benefit अगर आप लोग कुछ करना बिलकुल मत बूलेगा वहाँ पर आप लोगों को latest updates मिलती रहेंगे और बहुत से लोग stock market के लोग जो हैं वहाँ पर जोड़ेवे हैं community बनी वी है जहां पर आप लोगों के सारे questions के answer provided है तो मैं इसी के साथ वीडियो को इन करता हूं वीडियो पसंदाई तो like करिएग और मैं बलता हूं आप लोगों से अगली वीडियो पर मैं शिवांच भसीन signing off